दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान महिला के बढ़ते हुए वज़न को देखते हुए हमारे बड़े बुज़ुर्ग जो है कई तरह के अंदाज हमें देख के लगाते हैं। हमारे आसपास की महिलाएँ हमारे बढ़ते हुए वज़न को देखकर कई तरह के संकेत हमें देती हैं कि होने वाला जो गर्भस्थ शिशु है वो क्या हो सकता है। क्यों ऐसा स्टडी में भी पाया गया है कि महिला के बढ़ते हुए वज़न से आसानी से पता लगाया जा सकता है कि गर्भस्थ शिशु जो है वो एक लड़का है या एक लड़की है। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योति आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि साइंस विज्ञान हमारे डॉक्टर्स क्या कहते हैं, बढ़ते हुए वज़न से कैसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है गर्भस्थ शिशु के बारे में, और साथ ही साथ हमारी जो हमारे बड़े बुजुर्ग हैं, हमारे घर के लोग हैं, वो हमें किस तरह से क्या बताते हैं, इसके पीछे क्या साइंटिफिक लॉजिक रहते हैं। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है अगर जो गर्भ अगर जो महिला है, महिला का वज़न जो है ज़्यादा बढ़ता है तो वहाँ पर baby boy होते हैं, और महिला का वज़न जो है वो कम बढ़ता है तो वहाँ पर लड़की होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। दोस्तों, कितनी सच्चाई है, कितना झूठ है, चलिए जान लेते हैं इस विषय के बारे में। दोस्तों, जैसे ही महिला गर्भ गर्भवती होती है तो उसका वज़न बढ़ना बिल्कुल स्वाभाविक होता है, क्योंकि बच्चा जो है वो डेवलप हो रहा होता है, बच्चे को सब कुछ न्यूट्रिशन चाहिए होता है, उसी हिसाब से महिला का डाइट भी थोड़ा बढ़ जाता है और बच्चा जैसे जैसे डेवलप होता है तो वैसे वैसे जो है महिला का आकार भी जो है बढ़ने लगता है, पेट का साइज़ भी जो है बाहर को आने लगता है। बाकी क्योंकि एक्टिविटी ऐसी हो जाती है कि हम बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज, बहुत ज़्यादा दौड़ दौड़ भाग नहीं करते हैं तो उसकी वजह से भी हमारा फ़ैट जो है वो स्टोर होने लगता है, और साथ ही साथ बच्चे के बढ़ते हुए वज़न की वजह से भी फ़ैट स्टोर होता जाता है और वज़न जो है बढ़ने लग जाता है। दोस्तों, एक स्टडी ऐसा कहती है कि एक अनुमानित स्टडी है कि जिसमें ऐसा बताया गया है कि बच्चे का जो वज़न है उससे किस तरह से जो है अनुमान लगाया गया था। कई सारी महिलाओं पर किया गया अध्ययन मैं आपको बताने जा रही हूँ, जिसके हिसाब से आप लोग समझ समझिएगा कि आपका वज़न कितना बढ़ रहा है। ऐसा माना जाता है हेल्दी pregnancy के लिए 10 से 14 किलो तक वज़न बढ़ना चाहिए, ऐसा माना गया है। अगर इतना वज़न बढ़ रहा है तो इसमें माँ और बच्चे को किसी भी तरह का कुछ भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं आते हैं। ये एक हेल्दी pregnancy की निशानी होती है। दोस्तों, अब वैज्ञानिक ऐसा मानते हैं कि बेबी का जो जेंडर है, जो मतलब मेल जो भ्रूण होता है उसका मेटाबॉलिज्म जो रेट है वो थोड़ा ज़्यादा रहता है, मतलब मेल को ज़्यादा कैलोरी की आवश्यकता पड़ती है माँ के गर्भ में अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए, तो जिसकी वजह से जो माँ रहती हैं, गर्भवती महिलाएं रहती हैं, अगर उन्होंने गर्भस्थ शिशु उनका baby boy रहता है तो वो ज़्यादा खाना, ज़्यादा कैलोरी के रूप में जो है ज़्यादा कैलोरी वो लेती है, जिसकी वजह से उनका वज़न जो है वो ज़्यादा बढ़ता है। और वहीं जो गर्भ गर्भस्थ शिशु अगर बेबी गर्ल है तो उनका मेटाबॉलिज्म रेट थोड़ा कम रहता है baby boy से, तो कम कैलोरी की आवश्यकता होती है और महिलाएँ कम कैलोरी लेती हैं, जिसकी वजह से जो है बेबी गर्ल के केस में जो है वज़न जो है वो ज़्यादा नहीं बढ़ता है महिलाओं का। तो चलिए अब स्टडी पे आते हैं। ऐसा स्टडी कहती है, हमारा साइंस विज्ञान कहती है कि अगर जिन जिन महिलाओं का जो वज़न है वो 10 से 15 किलो है ना, 10 से 15 किलो अगर गर्भ गर्भावस्था के दौरान बढ़ रहा है तो वहाँ पर बेटी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। वहीं अगर 15 से 25 किलो तक, कभी-कभी 30 भी पहुँच जाता है ये, तो 15 से 25-30 वाली जो महिलाएँ होती हैं उनमें ज़्यादातर जो है वो लड़का ही होता है, ऐसा स्टडी कहती है दोस्तों। अब अब मैं आपको अपना बताती हूँ, मेरी गर्भावस्था के दौरान मेरे वज़न कितने बड़े थे। मेरी दोनों बेटियों के टाइम पे फ्रेंड्स 10 से 12 किलो इतना ही मेरा वज़न जो है बढ़ा था और बहुत ज़्यादा फैट मुझे पूरी बॉडी पे नहीं आया था फ्रेंड्स। तो इससे मैं जो ये स्टडी है, मतलब क्योंकि ये साइंस के द्वारा बताई गई बातें हैं तो इसके पीछे तो लॉजिक है और लॉजिक मेरे साथ बिल्कुल सही बैठा था। हमारे बड़े बुजुर्ग का तरीका थोड़ा सा अलग होता है, साइंस जो है वो फैक्ट और लॉजिक पे ही बात करती है, लेकिन तरीके दोनों, बात दोनों की एक है, लेकिन तरीके जो है वो अलग-अलग होते हैं समझाने के लिए। दोनों तरीक़ों से मैंने आपको बता दिया है। बड़े बुजुर्ग कहते हैं ज़्यादा भूख लग, लग रही है महिला को तो ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा भूख लगेगी तो वज़न ज़्यादा बढ़ेगा, तो वहाँ पर लड़का होने के चांसेस एकदम ज़्यादा हो जाते हैं। कम भूख लग रही है, कम वज़न बढ़ रहा है, वहाँ पर जो है लड़की होने के चांसेस जो है दोस्तों थोड़े ज़्यादा हो जाते हैं। तो इस तरह से मैंने आपको दोनों ही चीज़ें जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर कर दी हैं। अब मैं आपको एक चीज़ और बता देती हूँ कि किस तरीके से जो है जो हमारा जो हमारा गर्भस्थ शिशु रहता है, जो उसके आसपास की चीज़ें हैं, उनका वज़न कितना होता है, कितना होना चाहिए। लगभग आप अंदाज़ा लगाइए तीन से साढ़े तीन किलो का हमारा बच्चा होता है। एक से डेढ़ किलो का जो प्लेसेंटा है उसका वज़न होता है। जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है ना, वो भी करीबन एक से डेढ़ किलो का रहता है। जो हमारे ब्रेस्ट के टिश्यू रहते हैं वो भी करीबन एक किलो के, ऐसा ऐसा स्टडी कहती है, इतना वज़न वहाँ भी हो जाता है। दो किलो हमारा ब्लड सप्लाई मान लीजिए जो एक्स्ट्रा होता है शरीर में, एक से ढाई किलो जो हमारा यूट्रस होता है ना, वो डिपेंड करता है <clears throat> बच्चे के साइज़ पे, तो एक से ढाई किलो तक यूट्रस का भी वेट रहता है हमारा। और जो मतलब डिलीवरी और जो जो हम लोग ब्रेस्ट फीड कराते हैं ना, उसके लिए हमारे बॉडी में फ़ैट स्टोर होता है ताकि आगे हमें एनर्जी मिल सके। डिलीवरी होनी है, उसके बाद ब्रेस्ट फीड देना है, तो उसका जो टोटल फ़ैट हमारे बॉडी में स्टोर रहता है वो करीबन ढाई से चार किलो तक रहता है। तो ये एक एक अंदाज़ा है जो स्टडी कहती है दोस्तों। मैंने सब कुछ आपको क्लियर किया है, उम्मीद करूँगी आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग. नमस्कार दोस्तों।